Hello everyone, welcome to my YouTube channel. My name is Shivani. आज मैं आपको बताने वाली हूँ Himachal Pradesh की Mandi district के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। Mandi Himachal Pradesh के मध्य भाग में स्थित है। Mandi जिले के पूर्व में कुल्लू, पश्चिम में बिलासपुर और हमीरपुर, उत्तर में कांगड़ा तथा दक्षिण में सोलन और शिमला जिले की सीमाएं लगती हैं। Mandi में पर्वत श्रृंखलाएं हैं, धौलाधार श्रृंखला, घोघरधार, सिकंदरधार, वेरकोटधार। नदियों की बात करें तो सतलुज नदी फिरनू गांव से Mandi में प्रवेश करती है। ब्यास नदी लारजी के पास Mandi में प्रवेश करती है। Mandi में रिवालसर, कामरूनाग, परासर, कुमारवाह, कुंतभियोग, कालासर, सुखसार आदि झीलें हैं। अब बात करते हैं Mandi की हिस्ट्री के बारे में। Mandi जिला सुकेत और Mandi रियासतों से मिलकर बना है। सुकेत रियासत की स्थापना पहले हुई है। सुकेत रियासत की स्थापना सात सौ पैंसठ ईस्वी में veersen ने की। Mandi riyasat की स्थापना सुकेत राजवंश के बाहुसेन ने एक हज़ार में की। बाहुसेन सुकेत रियासत के राजा साहुसेन के छोटे भाई थे। बाहुसेन और साहुसेन के बीच अच्छे संबंध नहीं थे, जिस कारण बाहुसेन सुकेत रियासत को छोड़कर मंगलौर में Mandi रियासत की नींव रखी। बाहुसेन ने कुल्लू में राजधानी स्थापित की। अब बात आती है अर्थव्यवस्था की। उन्नीस सौ बासठ में जर्मनी के सहयोग से Mandi में इंडो जर्मन चंगर परियोजना शुरू की गई। एच पी एम सी ने जरोल में सेब प्रसंस्करण इकाई की स्थापना की। Mandi के गम्मा और द्रंग में चट्टानी नमक की खानें हैं। एचपी में Mandi की पहली जल विद्युत परियोजना जोगिंदर नगर में उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में स्थापित हुई, जिसका प्रथम चरण उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में तैयार हुआ। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं एंड प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Okay, bye, take care.